हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन पे ना call show, incoming call show nahi ho raha hai तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन में ना कॉल अगर शो नहीं हो रही तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ही है, सबसे पहले मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं इसे बैक करके सॉफ्टवेयर यहाँ पे लिखता हूँ तो नीचे की साइड आपको इस तरीके से ऑप्शन शो होगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके फोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इस पेज में आपको नीचे तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं। तीन में से बीच वाला ये जो ऑप्शन है ना ब्राउज का, इस ब्राउज के ऑप्शन को टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ऐप्स का ये ऑप्शन मिलता है, ऐप्स पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप, सिस्टम ऐप पे टैप करना है तो आपका ये पेज आएगा। इस पेज में आपको ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम का। एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने ये थ्री डॉट का ऑप्शन आपको टैप करना है। अब आपको इस छोटे से पेज में ना ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। आपका ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज आएगा। इसमें आपको नीचे की साइड स्टोरेज का ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को है ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन करना है, सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में ना सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन पे जो call show नहीं होता है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।